हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे B.Sc first year botany के फर्स्ट semester में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है माइक्रोबायोलॉजी एंड प्लांट पैथोलॉजी। दोस्तों, इस semester से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगा। आज हम डिस्कस करेंगे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक राइजोपस। आज हम Rhizopus fungi को कवर करेंगे। फंजाई से रिलेटेड हम काफ़ी सारे वीडियोस डिस्कस कर चुके हैं, जैसे इसके जनरल कैरेक्टर्स, इसके क्लासिफिकेशन के बारे में, nutrition in fungi, reproduction in fungi, कई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हम डिस्कस कर चुके हैं। आज हम Rhizopus fungi के बारे में डिस्कस करेंगे और ये Rhizopus fungi का पार्ट वन है, जिसमें हम इसके क्लासिफिकेशन या सिस्टमेटिक पोजीशन को कवर करेंगे, इसकी अकरेंस यानी प्राप्ति स्थान को, इसके स्ट्रक्चर को और इसके वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन को। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Rhizopus fungi का पार्ट टू, जिसके अंदर हम कवर करेंगे इसके एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दो हज़ार इक्कीस से पहले ये सिलेबस में, ये B.Sc के सिलेबस में Rhizopus fungi नहीं था, लेकिन दो हज़ार इक्कीस के अकॉर्डिंग जो नया सिलेबस लॉन्च हुआ है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अकॉर्डिंग, उसमें ये Rhizopus fungi मेंशन किया गया है, राइट। तो हेडिंग डाल लीजिए अकरेंस यानी प्राप्ति स्थान। क्लासिफिकेशन की अगर हम बात करें तो ये kingdom fungi and division Phycomycetes, class Zygomycetes, order Mucorales, family Mucoraceae and genus Rhizopus. Occurrence यानी प्राप्ति स्थान, यानी कि Rhizopus fungi कहाँ पर मिलता है नेचुरल तरीके से। तो राइजोपस एक सामान्य नॉर्मली एक सेप्रोफाइटिक फंजाई होता है, यानी ये डेड ऑर्गेनिक मटेरियल पर अटैक करता है, यानी डेड ऑर्गेनिक मटेरियल से अपना फूड गेन करता है। जो सड़े गले जो कार्बनिक पदार्थ होते हैं डेड ऑर्गेनिक मैटर, वहाँ पर ये पाई जाती है। अगर आप इसको लैब में ग्रो करना चाहते हैं तो लैब में आपको एक रोटी के टुकड़े को भिगो करके, या नम रोटी का टुकड़ा होता है, अगर आप उसको बेलजार में रखेंगे तो दो से तीन दिन के अंदर वहाँ पर Rhizopus fungi उत्पन्न हो जाती है। इसका जो माइसीलियम, इसका जो कवक जाल होता है वो सफ़ेद पतले धागों यानी फाइन कोटी थ्रेड्स के रूप में आपको दिखाई देता है, जो कि रोटी, अचार, जूतों, सब्जी आदि पर पदार्थों और अन्य पदार्थ जो होते हैं उन्हीं पर पाया जाता है। ये सेप्रोफाइटिक फंजाई है, जैसा कि मैंने आपको बताया, यानी जितने भी डेड ऑर्गेनिक मटेरियल होंगे वहीं पर ये अटैक करता है, वहीं से अपना फूड गेन करता है। इसका जो कवक जाल होता है बाद में जीवाणु बनने के कारण काला पड़ जाता है। कई बार आप देखेंगे रोटी जो है ब्लैक कलर में दिखाई देने लग जाती है, जैसे जैसे आप लोग उसको छोड़ देते हैं तो वाइट वाला जो पोर्शन है वो ब्लैक कलर में दिखाई देने लग जाता है। इसका कारण बैक्टीरिया होता है, इसी कारण इसको हम बोलते हैं ब्लैक मोल्ड। Rhizopus fungi की जो सामान्य जाति है उसका नाम है राइजोपस नाइग्रिकन। अब हम देखते हैं इसका स्ट्रक्चर, यानी कि इसका जो माइसीलियम का स्ट्रक्चर कैसा होता है Rhizopus fungi का, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इसकी जो प्लांट बॉडी होती है वो हाइपी का बना होता है, जो आधार पर अनियमित सफ़ेद धागों यानी इरेगुलर सफ़ेद धागों का माइसीलियम के रूप में पाया जाता है। इसमें अनेक चूसक कवक यानी एब्जॉर्प्टिव हाइपी होते हैं। एब्जॉर्प्टिव यानी एक तरीके से इसमें जो है सकिंग करने की एबिलिटी होती है, चूसने की एबिलिटी होती है, राइट। रोटी या किसी अन्य जो आधार होता है, जो सबस्ट्रेटम है या कोई भी डेड ऑर्गेनिक मटेरियल है, उसको पेनिट्रेट करता है, भेदता है, पेनिट्रेट करके उससे भोजन को चूसता है, सकिंग करता है, उसे हम बोलते हैं राइजोइड्स। और आधार पर फैले हुए जो हाइपी होते हैं वो स्टोलन कहलाते हैं। ये जो है रनर प्रकार के होते हैं तथा ये पर्व संधि यानी नोड से नीचे की ओर ये मूलांग यानी राइजोइड से तथा ऊपर की तरह ये जो है स्पोरेंजियोस्पोर से उत्पन्न होते हैं। स्टूडेंट, Rhizopus fungi का जो माइसीलियम होता है वो सिनोसिटिक होता है, एसेप्टेट होता है और ब्रांच्ड होता है तथा इसमें बहुत सारे न्यूक्लियाई होते हैं, ऑयल ड्रॉप्स होते हैं, ग्लाइकोजन होता है जो कि एक रिजर्व फूड मटेरियल होता है, साइटोप्लाज्म होता है, वैक्यूल्स पाए जाते हैं। अगर इसका डायग्राम अगर एग्जाम पेपर में बनाना हो तो आप कुछ इस प्रकार से आप लोग डायग्राम बना सकते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे a portion of mycelium of Rhizopus. ये जो है राइजो, Rhizopus माइसीलियम का एक पोर्शन दिखाया गया है जिसमें आप देखेंगे न्यूक्लियाई है, सोमेटिक हाइपी होता है, इसमें सेप्टा भी आपको दिखाई देगा, राइट। तो इस प्रकार से आप लोग एग्जाम पेपर में डायग्राम भी बना सकते हैं। ये जो आप डायग्राम देख रहे हैं ये Rhizopus on moist bread under the bell jar. Bell jar के अंदर अगर आप जो ब्रेड होता है उसे मॉइस्ट यानी गीला करके रखेंगे तो वहाँ पर माइसीलियम उसका ग्रो कर जाता है, Rhizopus का माइसीलियम वहाँ पर आसानी से ग्रो कर जाता है दो से तीन दिनों के बीच, राइट। रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो इसमें रिप्रोडक्शन वेजिटेटिव भी होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी पाया जाता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी पाया जाता है। अगर हम वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की बात करें तो यह साधारणतः जो है हाइपी से फ्रेगमेंटेशन द्वारा होता है। फ्रेगमेंटेशन का मतलब समझते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक हाइपी है, राइट। अगर ये यहाँ से कट जाए, टूट जाए, किसी भी तरह से एक्सीडेंटली टूट जाए, जैसे यहाँ पर सेप्टा बना हुआ है, ये पार्ट अलग हो जाए, सेपरेट हो जाए, तो ये क्या करेगा, ये नया माइसीलियम ग्रो कर लेगा, एक नया फंजाई बना लेगा, Rhizopus का एक नया फंजाई बन जाता है। तो इस विधि को, इस मेथड को कहा जाता है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन Rhizopus fungi के अंदर फ्रेगमेंटेशन के द्वारा होता है। अब यहाँ पर आप ये जो डायग्राम देख रहे हैं, ये portion of mycelium of Rhizopus, देखिए जिसके अंदर आपको क्लियर दिखाई दे रहा होगा। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से आप देखेंगे तो इसमें न्यूक्लियस, वैक्यूल्स आपको दिखाई देंगे, इसमें यहाँ पर माइक्रोबॉडी दिखाई देगी एंड वैक्यूल दिखाई देगा, सेल मेम्ब्रेन भी इसमें दिखाई देंगे, सेल वॉल भी आपको दिखाई देगा, लाइसोसोम भी दिखाई देंगे, साइटोप्लाज्मिक वेसिकल्स भी आपको दिखाई देंगे। तो इसकी सेल के अंदर आप लोग अगर ध्यान से देखें तो कई सारे सेल ऑर्गन्स भी आपको दिखाई देंगे, राइट। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे asexual reproduction and sexual reproduction. जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे Rhizopus fungi के अंदर एक तो इसका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इसका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। इन डायग्राम्स को हम बहुत अच्छे से समझने वाले हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। ये देख सकते हैं ये इसके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का पूरा आउटलाइन दिया गया है। कई बार एग्जाम पेपर में आउटलाइन पूछे तो इस तरह से आप लोग आउटलाइन बना सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।